हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. सबसे पहले करते हैं बात आज के शो में क्या है खास। सीधी सी बात को किसने इतना घुमाया कि neeraj chopra को देनी पड़ी सफाई। आईएएस अफसर के दोस्त ने किया ऐसा मजाक कि अफसर को भी देनी पड़ गई सफाई। साइकिल के चिमटे जैसे कार्बाइन में वेल्डिंग करा रहे थे पुलिस वाले भ्राता, बवाल हो गया। इस बार किसी ने सफाई नहीं दी। पिक ऑफ द डे में करेंगे बात इस पुलिस वाले की बल्लेबाजी की, जिसको देख के हर कोई हो गया फैन। लेकिन उस सबसे पहले social media के आज के दिन के मुख्य समाचार। अव्वल तो वो वार्तालाप दिखाते हैं जो शायद कामकाजियों के फेसबुक माने लिंक्ड इन से शुरू हुआ और अब कविता की तरह यहां वहां चल रहा है। बचपन का प्यार वाले गाने का जिक्र है, तो जो लोग इस गाने की बातों से मेरी ही तरह चट गए हैं स्किप करके थोड़ा आगे जा सकते हैं। मेरी तो नौकरी है तो मुझे तो पढ़ना ही पड़ेगा। एचआर की ओर से लिखा गया वायरल पोस्ट में कि कैंडिडेट मेरी जाने मन, सिलेक्शन के बाद दूसरी अपॉर्चुनिटी ढूंढने मत जाना रे, ऑफर आपको किया है, हाइक भी दे दिया है, ज्वाइनिंग के दिन भाग नहीं जाना रे। इसे शेयर करते हुए एम्प्लॉय की ओर से लिखा गया था कि एचआर मेरी जाने मन, ऑफर लेटर देकर भूल मत जाना रे, रिजाइन मैंने किया है, नोटिस पीरियड सर्व किया है, ऑफर लेटर देकर पोजीशन होल्ड मत करना रे। वैसे एचआर को जाने मन कहो क्या होगा आपका, आपको पता चल जाएगा। इसी के स्क्रीनशॉट और टेक्स्ट फेसबुक के कामकाजी ग्रुपों पर अब खूब चल रहे हैं। फेसबुक पर ही ये क्यों वायरल हो रहा है भला, इस वाली कैटेगरी में वायरल है एक फोटो। चाय की दुकान है, आगे लिखा है सलमान ने कहा कैटरीना के कान में चलो चाय पीते हैं सुधीर के दुकान में। लोग इस पर पॉलिटिकल कमेंट्री भी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि गजब की टोपीबाज बंदे हो यार तुम, क्या लाइन लिखी है। अब सुधीर की दुकान के भी मजे लिए जा रहे हैं, खूब सही है, state of the art technique से बनी चाय यहाँ मिल सकती है। बाकी हमको याद आता है हमारे कस्बे में छियालीस नंबर पे जहाँ पे बस खड़ी होती थी, वहां इसी का पुराना वर्जन लिखा हुआ था कि जया प्रदा जाकर कहती हैं जितेंद्र के कान में चाट खाने जाया करो नंदू की दुकान में। दिल्ली से वायरल हुआ एक वीडियो। एडिटर भैया वीडियो में आपत्तिजनक चीजें थोड़ा अच्छे से ब्लर ब्लर आप कर देना। ये हम हैं, ये हमारा लॉकअप है और ये हमारी पावरी हो रही है वाला मामला देखने को मिला। चिंता मत कीजिए, ये पावरी वाली क्रिंजी लाइन बोलने के बाद मैं खुद को शूट के बाद पीयूष मिश्रा की तरह बेल्ट बेल्ट मारूंगा। तो नजर क्या आता है कि इस वीडियो में Neeraj बवाना गैंग के राहुल काला और नवीन बाली किसी लॉकअप जैसी जगह में चिप्स की पैकेटों, मदिरा और धूम्रपान के साथ जीवन के सभी सुखों माइनस वन का आनंद उठा रहे हैं। चलित दूरभाष यंत्र का इस्तेमाल होने की बात भी आई। अब चूंकि फिलहाल ये बंदे मंडोली जेल में बंद हैं, इसलिए ये चलचित्र पुलिस के दांतों पसीना लाने को काफी था। फिलहाल दिल की पुलिस, दिल्ली पुलिस, उसकी ओर से सफाइयां आ रही हैं जो उतनी ही क्लियर हैं जितना मेरा फ्यूचर क्लियर है। वो बताते मिले कि वीडियो की पुष्टि नहीं होती है और पुलिस लॉकअप में शराब नहीं परोसी जाती है। पहली बात तो चलो रूटीन है, लेकिन दूसरी वाली डिटेल बड़ी शानदार थी। लॉकअप में शराब नहीं परोसी जाती, हमको तो अब से पहले जैसे पता ही नहीं था। बाकी तिहाड़ जेल के महानिदेशक हम इस मामले की तहकीकात करेंगे टाइप्स बातें भी कहते हुए मिले।
चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के शो में क्या है खास। आज आया neeraj chopra का वीडियो, जिस दिन से भाई ने गोल्ड जीता है हर कोई उसका अपने एजेंडे के लिए इस्तेमाल करना चाह रहा है। कोई बताना चाह रहा है कि लड़कियां नहीं लड़के भी आगे हैं, कोई बताना चाह रहा है देखो पुराने ट्वीट्स में किस बात का विरोध या समर्थन कर दिया था उन्होंने, कोई उनके आगे नाचना चाहता है, कोई जबरन गले पड़ रहा है, किसी को उनकी गर्लफ्रेंड के बारे में जानना है, किसी को उनके साथ वीडियो बना के खुद को बहुत बड़ा खेल प्रेमी दिखाना है। मतलब अति मचा दी है लोगों ने। आज neeraj chopra का एक ट्वीट आया और साथ में उसमें लगा वीडियो आया, लिखा था मेरी आप सभी से विनती है कि मेरे कमेंट्स को अपने गंदे एजेंडा को आगे बढ़ाने का माध्यम न बनाएं। स्पोर्ट्स हम सबको एकजुट होकर साथ रहना सिखाता है और कमेंट करने से पहले खेल के रूल्स जानना जरूरी होता है। साथ में था ये वीडियो जिसमें वो क्या कह रहे हैं, आप खुद ही पूरी बात सुन लीजिए।
सभी को नमस्कार। सबसे पहले तो सभी का धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया, इतनी दुआएं दी, इतना प्यार दिया और काफ़ी अच्छा लग रहा है। और साथ में मैं बताना चाहूँगा कि एक अभी मुद्दा उठ रहा है कि जो एक इंटरव्यू में मैंने कहा कि जो एक जो javelin है, ज-, अ, पहले थ्रो करने से पहले मैंने Arshad Nadeem जो पाकिस्तानी javelin thrower है उससे javelin ली, तो उसका काफ़ी बड़ा मुद्दा बना दिया है, जो कि एक बहुत ही सिंपल सी बात है कि हम जो हमारी पर्सनल javelin होती है वो हम उसमें रखते हैं, पर उसको सभी थ्रोवर उसको यूज़ कर सकते हैं, ये रूल है। तो बिल्कुल ऐसा उसमें कोई गलत नहीं है कि वो javelin लेके वो प्रिपेयर कर रहा था अपनी थ्रो के लिए और मैंने अपनी थ्रो के लिए उसको मांगा, तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है। और मुझे काफ़ी दुख है कि जो, अ, इस बात को मेरा सहारा लेके एक इतना जो बड़ा है इसको मुद्दा बना रहे हैं। तो मैं आप सभी से यही विनती करता हूँ कि ऐसा ना करें। स्पोर्ट्स सभी को मिलके, अ, चलना सिखाता है और हम सभी javelin thrower आपस में प्यार से रहते हैं, सभी आपस में अच्छे से बात करते हैं, तो कोई भी ऐसी बात ना कहें जिससे हमको ठेस पहुँचे। Thank you.
इतना तो आपको समझ आ गया होगा कि हमारे देश के लिए सोना जीतने वाले Neeraj की बात को ट्विस्ट करके किसी ने अपना एजेंडा चलाया। बात यह थी कि वो एक इंटरव्यू में थ्रो के पहले की बात बता रहे थे, उसी में कहा कि उनका javelin पाकिस्तानी खिलाड़ी के पास था। उनने तो खेल के हिसाब से कैजुअली वहां की बातें बोल दी। जोड़ने वालों ने भारत, Pakistan, उन्नीस सौ सैंतालीस, रॉ, आईएसआई, फैंटम, एक था टाइगर, जोया, मसूद अजहर, इमरान खान, फौज, परमाणु बम, गजनी, गजनवी, मोहम्मद गौरी, जिन्ना और जाने किस किस चीज से जोड़ दिया। मतलब लोगों का इंटरनेट पर मामला सेट है, दुनिया की कोई बात हो वो गिनी चुनी एक दो चीजें जानते हैं और उन्हीं बातों पे उसको समेट देते हैं। वैसे कौन है ये लोग जो ऐसा कर रहे थे? एक ये सज्जन थे, फिल्मकार अशोक पंडित, लिखिन के खेल के मैदान में भी यह पाकिस्तानी अपनी आतंकवादी हरकतों से बाज नहीं आते। इस पाकिस्तानी Arshad Nadeem ने Neeraj Chopra का javelin चुरा लिया ताकि Neeraj Chopra गोल्ड नहीं जीत पाए, लेकिन Neeraj की अचानक नजर पड़ी और उसने अरशद से javelin वापस ले लिया। Neeraj फिर भी अरशद की तारीफ करता रहा। इसी सब के चक्कर में हैशटैग Arshad Nadeem ट्रेंड हो पड़ा, Neeraj का नाम भी ट्रेंड हुआ। कल से ही लोग Arshad Nadeem को कोसे जा रहे थे कि Tokyo Olympics के javelin फाइनल में Arshad Nadeem ने Neeraj Chopra का javelin चुराने की कोशिश कर एक सच्चे पाकिस्तानी होने का फर्ज निभाया, चोर पाकिस्तानी Arshad Nadeem ऐसा लिखा। बीजेपी दिल्ली के मीडिया हेड नवीन कुमार जिंदल लिखते मिले, Neeraj Chopra का javelin चुराकर गोल्ड मेडल को रोकने की कोशिश की थी पाकिस्तानी जिहादी Arshad Nadeem ने, वो तो Neeraj की नजर पड़ गई कि javelin कहां लेके जा रहा है। अब जब Neeraj Chopra ने सफाई दे दी कि Arshad Nadeem कुछ भी गलत नहीं कर रहे थे, तब आम लोग उनकी तारीफ कर रहे हैं। किसी ने लिखा ये आदमी राइट विंग या लिबरल नहीं है, इसकी बातें भारत के साथ खड़ी होती हैं, ना कि किसी पर्टिकुलर विचारधारा के साथ। कुछ कहते मिले हमें हर हाल में इस आदमी को संभाल कर रखना होगा, इनके जैसे खिलाड़ी कभी कभी आते हैं, सिर्फ खेल के कौशल के लिए नहीं लेकिन मैदान के बाहर उनका थॉट प्रोसेस भी कमाल का है। आड़े मुद्दों को ऐसे जटिल समय में सामने रखना भी आसान नहीं है, इनका नाम याद रखना। कुछ लिखते मिले Neeraj Chopra ने नफरती चिंटुओं पर फेंका भाला, कई घायल। लोगों ने दुख जताया कि देश के गौरव गोल्ड मेडल Neeraj Chopra को ऐसे सफाई देनी पड़े, विनती करनी पड़े तो हमें शर्म आनी चाहिए अपनी सोच पर। अन्य लोगों पर Neeraj के बहाने निशाना साधने के प्रयास फिर भी चलते रहे। लोगों ने लिखा देश के बड़े बड़े रीढ़ विहीन खिलाड़ियों और सेलिब्रिटीज को 23 साल के Neeraj Chopra से सीखना चाहिए किस तरीके से अपनी बात रखते हैं और सच के लिए आवाज उठाते हैं। और जो Neeraj Chopra ने अपने वीडियो में कहा था कि मेरी बात के सहारे एजेंडा ना चलाएं, एग्जैक्ट वही काम हुआ। लोगों ने रिवर्स गियर में लिखा Neeraj Chopra जी का साथ दो, क्योंकि एक्टरों, खिलाड़ियों, पत्रकारों से लेकर प्रोफेसरों ने आरएसएस की विचारधारा के आगे न केवल घुटने टेक दिए बल्कि वे उस नफरती विचार के ब्रांड एम्बेसडर भी बन चुके हैं। इसलिए जिन चिरागों का हवाओं का खौफ नहीं, उन चिरागों को बचाने की जरूरत है। खेल को खेल रहने दो, उत्ते की जरूरत है, बाकी आप लोग बहुत दिमाग मत लगाओ, यही कहेंगे हम। खबरों से लेकर फेसबुक तक Viral है एक ही फोटो एक ही नाम, UP के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के आईएएस अफसर अखिलेश मिश्रा का नाम। कमाल की बात यह है कि इन्होंने ट्विटर पर कटहल की फोटो डाल के इसे आपके यहाँ क्या कहते हैं ऐसा नहीं पूछा, फिर भी इनका नाम सब्जी से जुड़ गया। दरअसल इनके साथ कुछ बहुत ही डायरेक्ट हो गया। उनके फेसबुक प्रोफाइल से एक पोस्ट आई जिसमें लिखा था टमाटर 20 रुपया किलो छांट के। अब मैं यहां पर थोड़ा सा विषयांतर करूंगा, अफसर जी की बात थोड़ी देर में करेंगे। मेरा ध्यान जाके अटका इस पोस्ट के एक हिस्से पर, टमाटर छांट के। ये बहुत बड़ा इशू है, इसे हमें एड्रेस करना चाहिए। जिन लोगों का सब्जी मंडी कम जाना होता है वो ऐसे समझे कि चौथा विश्व युद्ध टमाटर छांटने या ना छांटने के फैसले पर होगा। तीसरा विश्व युद्ध फिलहाल मनोज मुंतशिर के आप किसके वंशज हैं वाले ट्वीट पर हो रहा है। जनता ये तय करने में लगी है कि उन्हें गा से गमला पढ़ाया गया था या गा से गधा? खैर, टा से टमाटर पर लौटते हैं। होता यह है कि जब आप टमाटर लेने जाओ, मतलब सब्जी लेने जाओ, टमाटर ले रहे हो, तो आप चाहते हैं कि मैं या तो लाल लाल अच्छे टमाटर ले लूं, या मेरे जैसे लोग होते हैं वो थोड़ा हरे किस्म के कच्चे टमाटर लेना चाहते हैं, चटनी उससे बढ़िया बनती है और वो जल्दी खराब भी नहीं होते। ऐसे में सब्जी वाले भैया या दीदी पंगा कर देते हैं, वो कहते हैं कि छांट के नहीं लेने देंगे, पीछे भीड़ लग जाती है और आप लोग टमाटर दबा देते हो तो वो ऐसे खराब भी हो जाते हैं। अब ऐसी परिस्थिति में ना तो टमाटर छांटने के लिए ऑलरेडी झुका ग्राहक और झुकना चाहता है और ना ही दुकानदार झुकना चाहता है। ऐसे में दुकानदारों ने बीच का रास्ता ये निकाला कि टमाटर छांटोगे तो तीस रुपया किलो देंगे और नहीं छांटोगे तो बीस रुपया किलो में ले जाओ। अब मैं चाहता हूं कि सरकारें, जो कि वैसे भी कभी हमारे भले का कुछ करती तो है नहीं, वो इसी के लिए बीच का एक रास्ता निकाल दें, तय करा दें कि हमें टमाटर छांटने का हक है या उनको छटाई का अलग पैसा लेने का हक है। जो तय हो आईटी सेल वाले उस पर टांग ना अड़ाएं तो देश उस पर एग्री हो जाएगा। खैर, इस फिजूल लंतरानी के बाद लौटते हैं। हालांकि इस पूरी लंतरानी में फायदा आपका ही है, आम आदमी की बात करते हैं तो लोगों को फिजूल लगता है। अफसर की पोस्ट पर लौटते हैं। बीस रुपए किलो टमाटर वाली पोस्ट दिखी तो वायरल हो गई। लोकल चैनलों ने खबर चला दी कि UP केIAS अखिलेश मिश्रा सब्जी बेच रहे हैं। फेसबुक पोस्ट में सब्जी बेचते फोटो डाली, अखिलेश मिश्रा आजकल साइड पोस्टिंग में चल रहे हैं, ऐसी ऐसी धांसू लाइंस चली। और रायता जब बहुत ही फैला तो फोटो डिलीट हुई। फिर एक पोस्ट आया कि मैं कल सरकारी काम से प्रयागराज गया था, वापस आते हुए एक जगह सब्जी के लिए रुक गया, वहीं एक वृद्ध महिला अपनी दुकान तक आ गई थी हमको, शायद उनका बच्चा कहीं चला गया था, मैं ऐसे ही दुकान पर बैठ गया, दोस्त ने मजाक में फोटो खींच के पोस्ट कर दी, जिसको मैंने खुद ही देर से देखा। कुल जमा सफाई थी, खुद डाली हो या दोस्त ने डाली हो, बात तो ये हुई कि कैसे आदमी एक बार सरकारी काम में फंसा तो उसका जरा सा भी इधर उधर का काम रायता फैला देता है। वैसे फोटो में खीरा तोलते हुए वो नजर आ रहे थे एक फोटो में, आपको काहे का रायता अच्छा लगता है, खीरे का कि लौकी का? वायरल के क्रम में ही एक फोटो और बड़ी चल रही है, UP के सीतापुर से आई है। दिखता क्या है कि एक सिपाही एक गैस वेल्डर से अपनी कार्बाइन की वेल्डिंग करा रहे हैं। कार्बाइन ऐसे खुली है कि उसकी स्प्रिंग पुलिसकर्मी के हाथ में अटखेलियां कर रही है। वेल्डर भाई भी एकदम तल्लीन और एसिटिलीन के खुमार में डूबा पूरी तन्मयता से काम किए जा रहा है। बाद में खबरें ऐसी आई कि 27 बटालियन पीएसी जिनसे ये रिलेटेड थे, उसी की जमीन पर वेल्डर की भी दुकान है। तो लोगों का ऐसा था कि हाँ ऐसे छोटी मोटी टूट फूट होती है तो ऐसा ही आके ठीक करा जाते हैं। लेकिन अब चूंकि फोटो वायरल हो गई तो नियम कायदे की बात चलनी थी कि ये तो रूल बुक से बहुत रैंडम चले गए आप। अब हो रही है पूरा जम्मू की सरकार को कोसा जा रहा है, पुलिस को कोसा जा रहा है, जो रूटीन काम है। Social List में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज बात करेंगे एक वीडियो की। चार दिन से इंस्टा पर वायरल चल रहा है, वंडर लॉस्ट इंडिया के प्रोफाइल से आया है वीडियो। मूल वीडियो मैक ट्रेवलर नाम की यूजर का है। नजर क्या आ रहा है कि सड़क पर पुलिसकर्मी क्रिकेट खेल रहे हैं। वीडियो में मौज की जो मात्रा है उस कारण वीडियो वायरल है। बाकी सड़क देखने से ही ऐसा लग रहा है कि बंद है, तो सड़क पर क्यों खेल रहे हो टाइप सवालों की गुंजाइश भी नहीं बचती। आप देखिए ये वीडियो और सड़क पर खेलने मत लगिएगा, है ना।
आज के Social List में इतना ही, हम चलते हैं, टाटा कहेंगे आपको। भाई मिथिलेश, तुमने क्या पढ़ा था स्कूल में, गा से गमला या गा से गधा? आप जाओ, टाटा।